Welcome प्यारे बच्चों, इंजीनियर्स GateWay के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर मैं Lalit राठी फिर से आपका स्वागत करता हूं। और जैसा कि आप थंबनेल देख रहे होंगे, आज जो हम टॉपिक पढ़ेंगे यहाँ पर Environment and Ecology का, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैंने यहाँ पर इंक्लूड किए हुए हैं। वैसे सिलेबस आपका पूरा कंप्लीट हो चुका है, प्लेलिस्ट आपकी बनी हुई है Environment and Ecology subject की, आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आज मैं जो यहाँ पर टॉपिक डिस्कस करने वाला हूँ वो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पूरे सिलेबस से मैंने यहाँ पर लेने की कोशिश की है, जिसमें क्वेश्चन बार-बार पूछे गए हैं एग्जाम में। और I hope यहाँ से आपको ये आप पांच टॉपिक देख रहे होंगे, इसमें से तीन क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे एग्जाम में। मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे लगता है कि यहाँ से तीन क्वेश्चन आपके बनेंगे। और आज जो हमने टॉपिक यहाँ पर डिस्कस किए हैं वो क्वेश्चन की फॉर्म में ही यहाँ पर डिस्कस करने की हमने कोशिश की है। तो आप देख रहे होंगे यहाँ पर जो आज का हमारा टारगेट है उसमें हम सबसे पहले भोपाल गैस ट्रेजेडी के बारे में बात करेंगे जो उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी, जिसके बाद पूरा सिनेरियो चेंज हुआ और Environment को प्रोटेक्ट करने के लिए इंडिया में भी जागरूकता हुई और एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट्स बनाए गए, जिससे कि यहाँ पर Environment को प्रोटेक्ट किया जा सके। साथ ही साथ लंदन स्मोक के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। ये दोनों क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं आपके क्वेश्चन पेपर में। और यहाँ पर जो deforestation है उस पर भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। यूट्रोफिकेशन जो प्रोसेस होता है उस पर भी क्वेश्चन पूछा गया है। और acidrain और जो cleanrain, जो जनरल रेन होती है और acidrain होती है उसमें क्या डिफरेंस होता है, ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हो जाते हैं जिनको मैंने यहाँ पर कलेक्ट किया है लास्ट के क्वेश्चन पेपर्स को ध्यान में रखते हुए जो यूनिवर्सिटी ने दिए हैं। तो आज के वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप हर बार की तरह सबसे पहले वीडियो को शेयर करेंगे, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक वीडियो पहुंच सके और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे लाभ उठा सकें। तो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे इन सबको, सभी टॉपिक्स को क्वेश्चंस की फॉर्म में। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम भोपाल गैस ट्रेजेडी की बात कर लेते हैं। थोड़ा सा जनरल डिस्कशन मैं यहाँ पर करना चाहूँगा कि भोपाल गैस ट्रेजेडी जो हुई थी वो दो और तीन दिसंबर की रात, मतलब दो दिसंबर या तीन दिसंबर की रात को रहता है, ये जो ऑन पेपर बात की जाती है। तो उन्नीस सौ चौरासी की ये बात है, मिड नाइट की ये बात होती है। इसमें कुछ ऐसा होता है कि एक गैस लीक हो जाती है जिससे कि वहाँ के आसपास के रहने वाले जो लोग होते हैं उनको सांस लेने में समस्या होती है और डिफरेंट डिफरेंट डिसीज वहाँ पर हो जाती हैं और सडनली बहुत सारी डेथ वहाँ पर हो जाती है। गवर्नमेंट के ऑन पेपर की बात करें तो चार से पाँच हज़ार डेथ वहाँ पर दिखाई गई थी, लेकिन गवर्नमेंट के पेपर और आप जनरली उस पर डिस्कशन करें तो किसी भी पर्टिकुलर ट्रेजेडी पर अगर आप बात करें तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा अंतर होता है। तो यानी कि एक बहुत बड़ी समस्या वहाँ पर क्रिएट हुई थी, जिसको ध्यान में रखते हुए उसके बाद फिर आगे इस पर ध्यान दिया गया और कुछ लॉज इंडस्ट्रीज़ के लिए बनाए गए जिससे कि उनको ध्यान में रखना है उन सारी चीज़ों को और इस तरीके की ट्रेजेडी आगे ना हो, उनसे बचना है। तो आज हम इसी पर पहले डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं On the night of the second December 1984, ठीक है, a gas leak at the Union Carbide India Limited UCIL, जो इंडस्ट्री थी जिसका नाम था यूसीआईएल, इसमें क्या होता है, एक गैस लीक होती है। Pesticide plant in the Bhopal, ये एक पेस्टिसाइड प्लांट था भोपाल के अंदर, मध्य प्रदेश, भोपाल जो मध्य प्रदेश की राजधानी है, ठीक है, उसमें यहाँ पर ये एक प्लांट लगा हुआ था यूसीआईएल में, जिस जो एक पेस्टिसाइड प्लांट था, वहाँ पर एक गैस लीक होती है। Lead to the death is about the 4000 pupils and adversely affect the health of lakh of pupils. मतलब ऑन पेपर गवर्नमेंट के हिसाब से अगर बात करें तो 4000 लोग या उससे अधिक इसके आसपास की डेथ हुई थी और बहुत सारी जो हेल्थ थी, मतलब बहुत सारे जो पर्सन्स थे वो अफेक्ट हुए थे इस गैस लीकेज से, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। अब ये कुछ क्वेश्चन है, इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस मैंने इंक्लूड करने की कोशिश की है एक ही में। तो पहले समझ लेते हैं, जैसे when did the Bhopal gas tragedy occurs, कब हुई थी, what was the cause of the Bhopal gas tragedy, क्या कॉज थे, which of the chemical was involve in the gas leak, कौन सा केमिकल इन्वॉल्व था गैस लीकेज में, and what were its effect on the human health, क्या उनका इफेक्ट पड़ा था ह्यूमन हेल्थ पर, what was the immediate impact of the gas leakage on the resident of the Bhopal, Bhopal में रहने वाले जो लोग थे वहां पर उन पर क्या इमीडिएटली इफेक्ट पड़ा था, इम्पैक्ट हुआ था इस गैस लीकेज का। How has the Bhopal gas tragedy influence industrial safety regulation and corporate responsibility globally. तो ये बहुत सारे क्वेश्चंस एक ही क्वेश्चन में इन्वॉल्व कर कर मैंने इन सबको यहाँ पर इन्वॉल्व कर लिया है। तो सबसे पहला कब हुई थी, तो the Bhopal gas tragedy occurs on the night of the second third December 1984। पहला क्वेश्चन का आंसर ये हो जाता है सिंपल, ठीक है। वहां पर next question, what was the cause of the Bhopal gas tragedy. Bhopal gas tragedy जो हुई थी, जो गैस लीकेज हुई थी, उसका क्या कॉज था। The primary cause of the Bhopal gas tragedy was a leak of methyl isocyanate, यानी कि आप इसको ध्यान रखेंगे, methyl isocyanate gas from a strong tank at the Union Carbide pesticide plant in the Bhopal. UCPI जो भोपाल में एक प्लांट था पेस्टिसाइड्स का, उसमें मेथाइल आइसोसाइनाइड गैस के लीक होने से ये ट्रेजेडी हुई थी। In India the exact cause of the leakage was a combination of the factors including the inadequate safety measures, poor maintenance and lack of proper training for the plant workers. मतलब अगर हम कॉजेज की बात करें तो जनरली हम बात करेंगे कि जो फैक्टर्स हैं जैसे इंक्लूडिंग इनएडिक्वेट सेफ्टी मेजरमेंट, मतलब सेफ्टी का ध्यान नहीं रखा गया उसकी वजह से हुआ। पुअर मेंटेनेंस, मेंटेनेंस जो थी इंडस्ट्री की वो पुअर थी, and lack of proper training, जो वर्कर्स वहाँ पर काम करते थे उनको जो ट्रेनिंग मिली हुई थी उसमें कहीं ना कहीं कमी थी, जिस वजह से ये एक भयानक ट्रेजेडी हुई। मेनली क्या हुआ था, जो मेथाइल आइसोसाइनाइड का जो टैंक है, जो एक बहुत ही खतरनाक पेस्टिसाइड होता है, उसको उस जगह पर रखा गया जहां पर वाटर की जो लाइन होती है, वाटर के जो पाइप होते हैं वो वहां से जा रहे थे, और वो भी क्या थे, लीकेज थे। क्योंकि ये गैस ऐसी है जब इसके साथ वाटर मिल जाता है तो ये क्या करती है, ये उसके साथ रिएक्ट कर जाती है, और रिएक्ट करने के बाद इतनी ज़्यादा हीट या फिर इतनी ज़्यादा गैस प्रोड्यूस होता है कि वो उस टैंक को उसने ब्लास्ट कर दिया, और जैसे ही वो टैंक ब्लास्ट हुआ तो एयर में, पूरी एयर्स में ये गैस क्या हो गई, लीक हो गई, और धीरे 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 स्प्रेड होकर अगर बात करें तो लगभग उस इंडस्ट्री के सेंटर से अगर हम बात करें तो लगभग आठ किलोमीटर के रेडियस में इस गैस ने क्या किया था, इम्पैक्ट डाला था। चूंकि आठ किलोमीटर का रेडियस आप समझ सकते हैं, डायमीटर हो जाता है सोलह किलोमीटर, तो बहुत ज़्यादा मात्रा में आसपास के एरिया को इसने क्या किया था, इफेक्ट किया था। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें थी, इस वजह से इस तरीके की सिचुएशन क्रिएट हुई थी, है ना। आगे बात करते हैं किस टाइप के क्वेश्चन है। Which chemical was involve in the gas leakage, अभी हमने वैसे बात कर ली है। What were its effect on the human health, क्या ह्यूमन हेल्थ पर इफेक्ट हुआ। The gas leakage in the Bhopal gas tragedy was methyl isocyanate. Methyl isocyanate is a highly toxic and the reactive chemical used in the production of the pesticide, यानी कि जो खेतों में आप पेस्टिसाइड यूज करते हैं उनको बनाने के लिए इस गैस का या इस केमिकल का यूज किया जाता है, जो बहुत ही रिएक्टिव होता है, टॉक्सिक होता है, और रिएक्टिव मतलब वाटर के साथ रिएक्ट कर जाता है। ठीक है, तो ये यहाँ पर लीक हुआ था। Exposure to the methyl isocyanate can cause respiratory tissues, यानी कि रेस्पिरेटरी इशू यहाँ पर क्रिएट हुए। इसको, इस गैस के लीक होने से क्या हुआ, जो सांस लेने की समस्या है वो हुआ, आई इरिटेशन, आंखों में जलन और इरिटेशन की प्रॉब्लम हुई। फिर आगे स्किन बर्न्स, जो स्किन में खुजली होना और मतलब इस तरीके से महसूस होना कि जलन हो रही है, इस तरीके की समस्याएं, and other several health effects. जो मेन इफेक्ट्स वहां पर देखे गए वो था सांस लेने की समस्या, आंखों में जलन होना, हाथों पैरों में स्किन में जलन होना, और बहुत सारे हेल्थ इफेक्ट्स इसके कारण हुए। आगे the gas also react with the water in the respiratory system leading to the production of toxic by products, यानी कि वाटर के साथ रिएक्ट करके टॉक्सिक बाई प्रोडक्ट्स वहां पर बनाए इस गैस ने।
ठीक है, चलिए आगे टाइप का जो क्वेश्चन है, what was the immediate impact of the gas leakage on the resident of Bhopal. वहाँ पर रहने वाले जो लोग थे, वहाँ पर जो रहने वाले रेजिडेंट्स थे, उन पर क्या इमीडिएट इंपैक्ट पड़ा इस गैस लीकेज का, वो देख लेते हैं। The immediate impact of the gas leakage was the catastrophic, यानी कि आपत्तिजनक बातें यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि इंपैक्ट हुआ था। Thousands of the pupils were expose to the toxic gas resulting in the respiratory deserts, यानी कि सांस लेने का संकट उन पर आया, आई इरिटेशंस हुई, नॉजेज यानी कि जी मचलाना एक तरीके से, जैसे मतलब कोई चीज़ हम खराब देख लेते हैं या अचानक से कोई इस, इस तरीके की चीज़ें देख के जी मचलाने लगता है हमारा, जिससे कि वॉमिटिंग हो, एंड अदर हेल्थ इश्यूज, यहाँ पर इमीडिएटली इम्पैक्ट ये सारी चीज़ें देखी गई। Many died in the hours following the leakage and the total number of the casualties continued to rise in the days and weeks that followed. मतलब ये इम्पैक्ट थे आपके सडनली जो एकदम से देखने को मिले, लेकिन जैसे जैसे एक दो तीन दिन इस तरीके से बीतते गए तो और ज़्यादा इम्पैक्ट वहाँ पर देखने को मिले और, और ज़्यादा लोगों को वहाँ पर समस्याएँ होना स्टार्ट हुई। जैसा स्टार्टिंग में हमने बात की थी, ऑन पेपर लगभग 4000 प्लस डेथ हुई थी सडनली और 1 लाख से ज़्यादा पीपल्स इफेक्ट हुए थे वहाँ पर। The local health care system was the overwhelmed, मतलब जब लोग परेशान होने लगे तो हॉस्पिटल्स की तरफ भागने लगे तो सारा हेल्थ केयर सिस्टम जो था वो खराब हो गया, डैमेज हो गया। And there was a lack of immediate medical assistance for the affected residents. और दूसरा कारण ये भी कह सकते हैं कि जो लैक ऑफ इमीडिएटली हमें मेडिकल असेसमेंट की जरूरत थी वो भी नहीं दी गई, वो भी नहीं मिली, तो ये भी यहाँ पर कारण है। तो दैट मीन्स इमीडिएट इम्पैक्ट आपके इस गैस लीकेज का ये आप बता सकते हैं। वहीं पर next question, how has the Bhopal gas tragedy influenced industrial safety regulation and the corporate responsibility globally. अगर ग्लोबली हम देखें तो कैसे इसने इम्पैक्ट किया industrial safety regulation and corporate act जो है या फिर उनको लेकर। आगे बात करते हैं, the Bhopal gas tragedy had a profound impact on the industry safety regulation and corporate responsibility world wide. पूरे विश्व में मतलब जो इंडस्ट्री के सेफ्टी रेगुलेशंस एक्ट मतलब जो रूल्स होते हैं उसको कहीं ना कहीं डायरेक्टली इसने चैलेंज कर दिया। ठीक है, मतलब क्योंकि ये सारी चीजें हुई किस वजह से, क्योंकि इंडस्ट्री के अंदर सेफ्टी रूल्स का ध्यान नहीं रखा गया है ना। It raised awareness about the need of the statement safety measurement in the chemical industries and emphasized the importance of the corporate accountability for the environmental and human health deserts. मतलब कहने का ये है, इसने क्या किया कि एक अवेयरनेस की जरूरत हुई जिससे कि कठोर से कठोर सेफ्टी मेजरमेंट की नीड यहाँ पर देखने को मिली। जो केमिकल इंडस्ट्रीज हैं उनमें इंपॉर्टेंस आ गई corporate accountability to for the environment and human health disasters के लिए, है ना, जिससे कि ह्यूमन हेल्थ को ध्यान में रखते हुए इन सब चीज़ों को ध्यान में रखना है, इस पर जरूर ध्यान देना है। The tragedy promoted changes in the regulation and increase review of industrial practices globally. मतलब इस वजह से, या हम ये कह सकते हैं इस ट्रेजेडी के बाद से प्रमोट हुए, मतलब चेंजेस होना जरूरी समझे गए regulation and increase the review of industrial practice globally. मतलब पूरे अगर वर्ल्ड की हम बात करें तो उनमें ज़रूरत महसूस की गई कि हाँ, जो इंडस्ट्रीज के लॉज हैं, रेगुलेटरिंग लॉज हैं, उन पर कहीं ना कहीं रिव्यू करने की ज़रूरत है, उन्हें चेंज करने की ज़रूरत है। It leads to the discussion on the corporate society responsibility, the need for the emergency preparedness and the importance of the community engaged in the industrial areas. और वहाँ पर किसी पर्टिकुलर इंडस्ट्री के उसमें एरिया में जो कम्युनिटी रह रही है उनसे इंगेज होना, उस कम्युनिटी को इंगेज करना, उनसे बात करना बहुत ज़रूरी हो गया, है ना। आगे यानी कि मतलब सपोज अगर किस किसी क्षेत्र में कोई इंडस्ट्री लगी हुई है तो वहाँ के आसपास के रहने वाले लोगों से, कम्युनिटी से बात करना इम्पॉर्टेंट हो गया, क्योंकि उसी से पता चलेगा कि क्या वहाँ की कम्युनिटी सेटिस्फाई है इस इंडस्ट्री से, कुछ उनको चेंजेस या हार्म्स तो नहीं महसूस हो रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें इस ट्रेजेडी के बाद जरूरी हो गई। The Bhopal gas tragedy remains one of the most significant event in the history of the industrial disasters, highlighting the importance of the prioritizing safety, responsibility, industrial practices and robust regulatory framework. मतलब इस ट्रेजेडी के बाद ये देखा गया कि कहीं ना कहीं जो इंपॉर्टेंस है सेफ्टी रूल्स की वो कितनी ज़रूरी है, और बेसिकली इंडस्ट्रीज में जहाँ पर हार्मफुल केमिकल्स यूज़ किए जाते हैं या वहाँ पर हार्मफुल केमिकल्स बनाए जाते हैं तो वहाँ पर सेफ्टी का ध्यान रखना कितना ज़रूरी है। इस ट्रेजेडी के बाद इस चीज़ को पूरे वर्ल्ड वाइड में डिस्कस किया गया और इस पर ध्यान दिया गया। ठीक है, क्लियर हुआ? चलिए, तो ये आपका भोपाल गैस ट्रेजेडी के बारे में था। इस पे पांच तरीके के क्वेश्चंस मैंने इन्वॉल्व किए। I hope आपको सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। अब नेक्स्ट चलते हैं लंदन स्मोक। नेक्स्ट टॉपिक जो है इसको भी हमने क्वेश्चंस की फॉर्म में डिस्कस किया हुआ है। जैसे what is London smog, London smog क्या है, what cause the great smoke of London in 1952, क्या मतलब इसके कॉजेज हुए, जो एक्चुअली लंदन स्मोक जो था उन्नीस सौ बानवे में हुआ था, उन्नीस सौ बावन में हुआ था लंदन में। What were the main pollutants responsible for the London smog, कौन कौन से मेन पॉल्यूटेंट थे जो रेस्पॉन्सिबल थे इसके लिए। Examine whether the London faces ongoing air quality issues and smog related challenges in the present day, और प्रेजेंट डेट में कैसे लंदन फेस कर रहा है एयर क्वालिटी इश्यूज को। तो ये सब क्वेश्चंस इस तरीके से इस टॉपिक से बन सकते हैं। या फिर अगर सिंपल लंदन स्मोक आपसे डिस्कस करा लिया जाए, जिस तरीके से लास्ट पेपर में पूछा गया था कि डिफाइन या एक्सप्लेन द फॉलोइंग टॉपिक्स या इश्यूज, जिसमें आपका भोपाल गैस ट्रेजेडी दे दिया था और लंदन स्मोक दे दिया था, तो आप इस तरीके से डिस्कस कर सकते हैं। ये पॉइंट वाइज सारी चीज़ें आप यहाँ पर देख रहे होंगे दोनों टॉपिक्स में। जैसे लंदन स्मोक क्या था, London smog refers to a type of the air pollution that occurred in the London particularly during the mid twentieth century. मतलब ट्वेंटीथ सेंचुरी के मिडिल में ड्यूरिंग द लंदन, मतलब लंदन में एयर पॉल्यूशन यहाँ पर देखा गया, that's called the London smog and it is characterized by a combination of the smog and fog. और ये क्या था, कॉम्बिनेशन था स्मोक का एंड फॉग का, resulting in the poor visibility and adverse health effect, जिसने क्या क्रिएट किया कि पुअर विजिबिलिटी बना दी और हेल्थ को इफेक्ट किया वहां के लोगों को। The most infamous incident of the London smog is the great smog of 1952, यानी कि इसको एक ग्रेट स्मोक 1952 नाम से भी जाना जाता है। तो ये आपका लंदन स्मोक के बारे में हो गया। क्या कॉजेज हुए, causes of the great smog of London 1952। The great smog of London was a severe गंभीर एयर पॉल्यूशन, मतलब एक तरीके का एयर पॉल्यूशन था यहाँ पर, air pollution event that occurred from December 5 to December 9 50, 1952, मतलब 5 दिसंबर से 9 दिसंबर तक ये लंदन स्मोक देखा गया उन्नीस सौ बावन में। The primary cause were a combination of cold weather, मतलब अगर हम प्राइमरी कॉज की बात करें तो जो ठंडा वेदर है वो which leads to increase the domestic coal burning and atmospheric conditions that trapped pollutant close to the ground. मतलब कहने का ये है कि लंदन में ठंड तो होती है और 5 दिसंबर के दिन क्या हुआ कि जो ठंड होती है वहाँ पर तो लोग क्या करते हैं, कोयला जलाते हैं जिससे कि मतलब बॉडी गर्म रहे। तो कोल को बर्न करने से वहाँ पर जो हार्मफुल पॉल्यूटेंट्स निकले वो हार्मफुल पॉल्यूटेंट्स कोल्ड वेदर की वजह से फैल नहीं सके, मतलब एक पर्टिकुलर रीजन में ही इकट्ठा होना स्टार्ट हो गए। ठंडे होकर वो मतलब ऊपर जाने की बजाय अर्थ के सरफेस की तरफ इकट्ठा होना स्टार्ट हो गए, और स्टार्ट होने से that means वहाँ पर एक तरीके से इस तरीके की चीजें क्रिएट हो गई कि जैसे कि बादल छा गए हों। वो जो फॉग था, मतलब एक तरीके से कह सकते हैं वो जो धुआँ था, वो जो पॉल्यूटेंट्स थे एयर के, वो इतने मोटे थे, मतलब एक तरीके से ऐसे लग गए जैसे कि बादल नीचे आ गए हों, है ना। तो ये उस वजह से हुआ, क्योंकि एक्चुअल में क्या था कि वहाँ पर ठंड से बचने के लिए कोयला जला जलाते हैं लोग, तो वहाँ से जो पॉल्यूटेंट निकलता है वो एयर को पॉल्यूट करता है, लेकिन वो कोयला भी कौन सा थर्ड क्वालिटी वाला जलाया जाता है, जो फर्स्ट क्वालिटी वाला होता है उसको बेच दिया जाता है, इकोनॉमिकली ग्रोथ के लिए उसको बेचा जाता है, है ना। और जो थर्ड क्वालिटी का क्वालिटी का जो कोल होता है, कोयला होता है, उसको जलाया जाता है, जिससे कि ज़्यादा पॉल्यूटेंट निकलता है और वो हार्मफुल रहता है। और वही कोल्ड वेदर की वजह से ऊपर ना जाकर वहीं पर क्या हो गया, जम गया, ठीक है। During the, during that period a high pressure weather system cause the air to become stagnant, preventing the dispersion of the pollutant. जिसने क्या किया, जो पॉल्यूटेंट्स का डिस्पर्सन था, पॉल्यूटेंट्स का जो फैलाव था, उसको क्या कर दिया, रोक दिया, ठीक है। चलिए, तो इस वजह से आपका लंदन स्मोक देखा गया। तो अगर मैं बात करूं तो उस अवधि के दौरान यानी कि 5 से 9 दिसंबर उन्नीस सौ बावन में एक उच्च दाब वाली जो मौसम प्रणाली के कारण हवा जो थी वो स्थिर हो गई, और हवा स्थिर हो गई जब वहां पर, तो जो प्रदूषक थे, मतलब जो कोल कोयले को जलाने से जो पॉल्यूटेंट्स निकल रहे थे वो फैल नहीं सके पूरे Environment में, और वो वहीं पर इकट्ठा हो गए, और यही था आपका लंदन स्मोक, है ना। अब मेन पॉल्यूटेंट्स की बात करें तो main pollutants responsible for the London smog, वो आपको पता है कोयले को जलाने से कौन से पॉल्यूटेंट्स निकलते हैं, जैसे सल्फर डाइऑक्साइड था, पर्टिकुलेट मैटर्स थे और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड्स थे। तो sulphur dioxide release from the burning of the coals, particularly in residential areas for the heating purpose. जैसे मैंने बताया ठंड ज़्यादा होती थी तो वहाँ पर कोयले को जलाया जाता है, जिस वजह से आपका सल्फर डाइऑक्साइड पॉल्यूटेंट निकलता है। बहुत ज़्यादा मात्रा में वहाँ पर कोयला जलाया गया और ज़्यादा सल्फर डाइऑक्साइड क्रिएट हुआ। Sulphur dioxide can react with the other pollutants to form the particular matter, और उसने दूसरे पॉल्यूटेंट्स के साथ रिएक्ट किया और एक पर्टिकुलर मैटर वहाँ पर क्रिएट कर दिया। वहीं पर आगे बात करें पर्टिकुलेट मैटर्स की, तो small particles suspended in the air, कुछ स्मॉल पार्टिकल्स जो ऑलरेडी सस्पेंड हुए मतलब एयर में पॉल्यूटेंट की फॉर्म में, resulting from the incomplete consumption of the coal and other fossil fuels. जैसे कि हम गाड़ियां वहां पर चलती हैं, वहां से जो पॉल्यूशन निकल रहा है उसमें से कुछ पॉल्यूटेंट्स निकल रहे हैं, तो उनके साथ रिएक्ट करके कॉम्बिनेशन करके दैट मीन्स अदर तरीके के मैटर्स वहां पर क्रिएट हुए। वहीं पर नाइट्रोजन डाइऑक्साइड की भी बात करें, emitted from the various sources including the industrial activities and the vehicle exhausts contributing to the formation of the fog. वहीं पर जो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड्स है वो भी वहाँ पर इंडस्ट्री, इंडस्ट्रीज जो लगी हुई हैं उनकी एक्टिविटीज से एनवायरनमेंट भी जा रही थी, व्हीकल्स जो चलते हैं उनसे, मतलब इन सब के कॉम्बिनेशन से वहाँ पर इस तरीके का सिनेरियो बना कि एक तरीके से बादल की फॉर्म में वहाँ पर पॉल्यूटेंट्स इकट्ठा हो गए एक जगह पर, जिसने लंदन स्मॉग ट्रेजेडी को दिया और जिस वजह से वहाँ पर लोगों की हेल्थ, जैसे आपका भोपाल गैस ट्रेजेडी थी उसी तरीके से आपका ये था, क्योंकि भोपाल गैस ट्रेजेडी भी एयर पॉल्यूशन को डिफाइन करती है और लंदन स्मोक भी एयर पॉल्यूशन को डिफाइन करता है। ठीक है, प्रेजेंट डेज की अगर हम बात करें तो present days air quality challenges in the London क्या है। London has made significant strides in improving air quality since 1952 smog event. मतलब 1952 में जो ये स्मोक वाली प्रॉब्लम हुई थी उसके बाद से लंदन अपनी एयर क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रेटेजीज अपनाता है। हाउएवर चैलेंजेस परसिस्ट, जैसे ट्रैफिक रिलेटेड पॉल्यूशन, क्योंकि डे बाय डे पॉल्यूशन हर जगह बढ़ रहा है, क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ रही है और ट्रैफिक भी बढ़ रहा है ऑन रोड, तो वो ट्रैफिक रिलेटेड पॉल्यूशन एक अब भी लंदन में क्या है, प्रॉब्लम है, चैलेंज है। London faces ongoing issues with air pollution particularly related to the traffic emissions, है ना, जैसे डीजल व्हीकल्स हो गए, in particular has been a significant source of the nitrogen dioxide and the particular particulate matters. मतलब नाइट्रोजन डाइऑक्साइड्स और उसके पार्टिकुलर मैटर्स जो जिन जिनका भी हमने बात की पीछे, वो सब अभी भी वहाँ पर कहीं ना कहीं ट्रैफिक से रिलेटेड जो पॉल्यूशन है वो अभी भी चैलेंज है लंदन में। वहीं पर ultra low emission zone, to address air quality concerns London introduce the ultra low emission zone in central London, changing vehicles that do not meet state emission standard. मतलब व्हीकल्स को चेंज करने की या फिर उन पे चार्जिंग बैठाई गई जो एक स्टैंडर्ड एमिशन से ज़्यादा एमिशन प्रोड्यूस करते हैं या उनके लॉज को फॉलो नहीं करते। जैसे आप देखते होंगे आप अपने व्हीकल्स का प्रदूषण कार्ड बनवाते हैं, वो आपको हर सिक्स मंथ हर वन ईयर के अंदर रिवेन्यू रिन्यू कराना होता है। वही चीज़ वहाँ पर उस तरीके से मेंटेन की जा रही है जिससे कि इस चैलेंजेस को या इन चैलेंजेस को कम किया जा सके। वहीं पर आगे बात करें इंडस्ट्रियल एमिशन की, while industrial emissions have decreased they still contribute to the air pollutants in certain areas. ठीक है, इस पर भी वहाँ पर काम किया जा रहा है जिससे कि एयर क्वालिटी को मेंटेन किया जा सके, हेल्दी बनाया जा सके। Public awareness and the initiatives, यानी कि पब्लिक को भी अवेयर करना है और इनिशिएटिव भी पब्लिक को ही कहीं ना कहीं प्रोवाइड कराना है। There is a continued focus on the public awareness and initiative to reduce the individual contribution to air pollution, such as promoting the sustainable transport and reducing domestic emission. मतलब कहने का ये है कि पब्लिक में अवेयरनेस क्रिएट की जा रही है, जिससे इसका सबसे अच्छा एग्जांपल आप समझ सकते हैं। अगर एक बस जा रही है, है ना, तो एक बस में लगभग 70 से 80 सवारियां जा सकती हैं। अगर वो 70 से 80 सवारी अपने खुद के वाहन से जाने लगे तो आप खुद समझ सकते हैं कि वो पॉल्यूटेंट की मात्रा कितनी बढ़ जाएगी। तो इस तरीके से पब्लिक में अवेयरनेस क्रिएट की जाती है जिससे कि एयर पॉल्यूशन को कंट्रोल किया जा सके। ठीक है, ये चैलेंजेस अभी भी वहां पर देखने को मिलते हैं। तो ये सेकंड क्वेश्चन था लंदन स्मोक से रिलेटेड। अब हम बात करते हैं deforestation की। तो what is deforestation? Enumerate and discuss the various causes and effects of the deforestation on the environment and how can they be controlled. कैसे हम कंट्रोल कर सकते हैं, क्या-क्या कॉजेज, क्या-क्या इफेक्ट्स है deforestation के Environment पर और deforestation क्या होता है, ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है। तो deforestation is the process of clearing और removing large expanses of the forest और ट्रीज। मतलब deforestation की अगर हम बात करें तो एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें क्लियरली या फिर हम कह सकते हैं कि रिमूव करना एक लार्ज अमाउंट में फॉरेस्ट को, लार्ज अमाउंट में ट्रीज को, वो deforestation के अंदर आता है। ऑफ्टन फॉर ए एग्रीकल्चरल, लॉगिंग और अर्बन डेवलपमेंट पर्पज। मतलब चाहे वो खेती के पर्पज से आप उसको हटा रहे हो या फिर कटान के हिसाब से पेड़ों को कट काट रहे हो या शहरीकरण के डेवलपमेंट के लिए आप पेड़ों को काट रहे हो। लार्ज अमाउंट में अगर आप ट्रीज को काटते हैं तो that's called the deforestation. ऐसा नहीं कि आपने एक पेड़ काट दिया तो वो deforestation में आ जाएगा, नहीं, मतलब लार्ज अमाउंट में अगर फॉरेस्ट या ट्रीज को कट किया गया है तो this wide spread removal of the trees has significant and for and far reaching effect on the environment, जिसका कहीं ना कहीं Environment पर बहुत ज्यादा इफेक्ट देखने को मिलता है। Here an exploration of these causes and effects of the deforestation along with the potential control measures. कुछ कॉजेज हम यहाँ पर देख लेते हैं, उनको डिस्कस करते हैं। जैसे फर्स्ट कॉज है deforestation, लॉगिंग मतलब कटान एंड टिम्बर हार्वेस्टिंग, मतलब पेड़ पौधों को कटान से क्या-क्या मतलब नुकसान हो रहा है, इसकी अगर हम बात यहाँ पर करते हैं। ठीक है, एक सेकेंड, है ना, ठीक है, लकड़ी का कटान या फिर हम पेड़ों के कटान की बात करते हैं तो ये एक कॉज है। कॉज क्या हो जाएगा? The demand of the wood, लकड़ी and timber products drivers extensive logging activities. मतलब कहने का ये है कि जो लकड़ी के सामान है, जो आजकल आप देख रहे होंगे हर जगह पर आप कोई घर बनाते हैं या फिर कहीं पर जो आप लकड़ी के सामान बनवाते हैं तो उसके लिए लकड़ी को काटना पड़ेगा, तभी आप वुड के सामान बना सकते हैं, है ना। तो ये एक कॉज है, मतलब डिमांड हो रही है वुड्स के प्रोडक्ट्स की। और इफेक्ट क्या पड़ रहा है? लॉस ऑफ डाइवर्सिटी, क्योंकि अगर लकड़ी के अगर आप प्रोडक्ट्स बनाएंगे तो उसके लिए लकड़ी को काटना पड़ेगा ना, पेड़ को काटना पड़ेगा तभी तो लकड़ी मिलेगी। तो that means इसका इफेक्ट हो रहा है कि लॉस ऑफ डाइवर्सिटी हो रही है।
डिस्क्रिप्शन ऑफ द इकोसिस्टम हो रहा है एंड द सॉइल इरोजन हो रहा है। सबसे ज़्यादा इफेक्ट जो पड़ता है वो पड़ता है आपका मिट्टी के कटान पर, क्योंकि जब एक पेड़ होता है उसकी जो जड़ें होती हैं वो उस मिट्टी को बांधे रखती हैं, उस मिट्टी को पकड़े रखती हैं, क्योंकि अगर बारिश हो या फिर कोई भी मतलब वाटर का फ्लो होता है तो वो उस मिट्टी के कटान को रोक देती है। तो सबसे ज़्यादा सॉइल इरोजन आप देखने को मिलेगा और इस वजह से इकोसिस्टम भी डिस्टर्ब हो जाता है और वहीं पर बायोडाइवर्सिटी में कहीं ना कहीं लॉस देखने को मिलता है। तो ये इसका इफेक्ट हो जाता है। दूसरी बात करें एग्रीकल्चर एक्सपेंशन, जैसे मैंने अभी बताया कि जब हम खेती के क्षेत्र को बढ़ाते हैं तो उसके लिए हमें पेड़ पौधों को काटना होगा, तभी तो खेती का क्षेत्र बढ़ेगा ना। तो एग्रीकल्चर एक्सपेंशन हो गया। अब कॉज क्या है? Clearing lands for the agriculture including the livestock grazing and crop cultivation. मतलब कॉज क्या है एग्रीकल्चर एक्सपेंशन का? मतलब हमें एग्रीकल्चर जो लैंड है उसको बढ़ाना है। क्यों? क्योंकि हम ज़्यादा से ज़्यादा खाद्य पदार्थों को प्रोड्यूस कर सकें, और उसका सबसे बड़ा कारण ये है कि पॉल्यूशन, पॉपुलेशन जो है वो बढ़ रहा है डे बाय डे। इफेक्ट क्या होगा? Habitat destruction, loss of biodiversity and the alteration of the local climate. जो आसपास का क्लाइमेट है वो भी कहीं ना कहीं इम्पैक्ट होगा, जिससे कि आपको ग्लोबल वार्मिंग या क्लाइमेट चेंज की समस्या देखने को मिल सकती है। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट। सेम सिचुएशन जैसे एग्रीकल्चरल एक्सपेंशन है वैसे ही इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है। Buildings, roads, highways and the urban areas require clearing large tracts of the land. मतलब अगर आप देख रहे होंगे आपके क्षेत्र में अगर कोई बड़ा हाईवे बनता है तो पहले जो रोड वहां से जा रही थी उसके आसपास पेड़ लगे होते थे, तो सबसे पहले उन पेड़ों को ही कटवाया जाता है, जिससे क्योंकि आपका जो रोड है उसके एरिया को बढ़ाना है। अब जब एरिया को बढ़ाएंगे तो लार्ज अमाउंट में जो पेड़ थे उस रोड के पूरे किनारे किनारे उन सबको काट दिया जाता है। ठीक है, तो ये कॉज हो गया। इफेक्ट क्या हुआ? Fragmentation of the ecosystem, loss of wild life habitats and increase human wild life conflicts. मतलब इससे क्या हुआ कि जो वाइल्ड लाइफ के आवास थे वो भी कहीं ना कहीं डिस्टर्ब हुए, वो भी खत्म हो गए और उससे वाइल्ड लाइफ भी कहीं ना कहीं लॉस हुई, है ना। और वही सारी चीज़ें तो हैं ही, आपकी बायोडाइवर्सिटी पर इफेक्ट पड़ेगा, आपका Environment पर इफेक्ट पड़ेगा, क्लाइमेट पर इफेक्ट पड़ेगा, तो ये सारी चीज़ें हो जाएंगी। और जो कॉज था इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, है ना। अब फायर की बात करते हैं। Both natural and human induced fire can lead to the rapid deforestation. मतलब अचानक से जंगल में आग लग जाना या ह्यूमंस के की गलतियों के कारण जंगल में आग लगना, तो वो भी कहीं ना कहीं deforestation को बढ़ावा देती है। और इफेक्ट क्या पड़ता है?
Destruction of the vegetations, release of the carbon dioxide into the atmosphere and soil degradation, और साथ ही साथ वाइल्ड लाइफ हैबिटेंट्स इफेक्ट हो जाते हैं, वाइल्ड लाइफ इफेक्ट हो जाती है, क्योंकि वहाँ पर उस, उन पेड़ पौधों पर जो भी निवास कर रहे थे वो भी उस फायर से, जो आग लगी उस जंगल में, उससे इफेक्ट हुए, वो भी कहीं ना कहीं ख़त्म हो गए। तो इस तरीके से हर, हर फील्ड पे अगर हम बात करें तो कहीं ना कहीं जो डिफोरेस्टेशन हो रहा है वो कहीं ना कहीं इकोसिस्टम Environment के लिए हार्मफुल है। आगे बात करें माइनिंग की, तो माइनिंग भी एक फैक्टर है। कॉज क्या है? Extracting minerals and the resources often involving clearing large forested areas. मतलब जो फॉरेस्ट एरियाज हैं वो एक तरीके से बहुत ही ज़्यादा मात्रा में मिनरल्स एंड रिसोर्सेज हैं एनर्जी के, तो वहाँ से एनर्जी या उन रिसोर्सेज का इस्तेमाल करने के लिए भी हमें डिफोरेस्टेशन यानी कि पेड़ पौधों के कटान को करना पड़ता है। ठीक है, अब इफेक्ट क्या हुआ? Habitat destructions, soil erosion and the contamination of water resources. देखिए, जब आप किसी एक पर्टिकुलर पेड़, पेड़ों का कटान करते हैं एक ज़्यादा मात्रा में, तो उससे हर फैक्टर कहीं ना कहीं इफेक्ट होगा, ये आप भी को भी पता है। उस पर रहने वाले जो जीव जंतु हैं वो इफेक्ट होंगे, वहाँ का जो Environment है उसका जो क्लाइमेट है वो चेंज होगा, टेम्परेचर पर इफेक्ट आएगा, है ना, सॉइल इरोजन होगा वहाँ पर, तो उसके साथ साथ वाटर सोर्सेज भी कहीं ना कहीं उससे इफेक्ट होंगे। तो ये सारी चीज़ों की समस्या का सामना वहाँ पर करना पड़ता है डिफोरेस्टेशन की वजह से। क्लाइमेट चेंज होगा, कॉज क्या है? Change in the climate patterns can contribute to increase frequency and the intensity of the wild fires, है ना। जो जंगलों में आग लग रही है उसकी वजह से क्लाइमेट चेंज देखने को मिलता है, और इफेक्ट क्या पड़ेगा? Accelerated deforestation due to more frequent and severe fires. ठीक है, यहाँ पर डिफोरेस्टेशन की बात हो रही है तो उसको ध्यान में रखते हुए, तो मतलब डिफोरेस्टेशन से कहीं ना कहीं क्लाइमेट में भी चेंज देखने को मिलता है, जिससे कि हमें ग्लोबल वार्मिंग तक की जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ जाता है। ठीक है, चलिए अब इफेक्ट क्या होते हैं डिफोरेस्टेशन के, इन पे बात कर लेते हैं। जैसे लॉस ऑफ डाइवर्सिटी, ये इफेक्ट सबसे ज़्यादा है जब हम डिफोरेस्टेशन करते हैं। क्लाइमेट चेंज होगा, ये भी दूसरा फैक्टर इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये वही चीज़ है जो अभी हमने डिस्कस की है, तो इसलिए मैं पॉइंट टू पॉइंट आपको ये चीज़ें बता रहा हूँ। नोट्स आपको प्रोवाइड होंगे, ये आप वहाँ से डिस्कस करके मतलब अपने आप पढ़ सकते हैं। फिर आते हैं description of the water cycle. Water cycle जो है वो डिस्टर्ब हो जाएगी, सॉइल इरोजन देखने को मिलेगा, impact on the indigenous communities पर, वहाँ पर यानी कि जो उस पर्टिकुलर फॉरेस्ट में रह रहे थे निवासी, ह्यूमन बींग्स भी, मैं बताता हूँ ह्यूमन बींग्स भी क्योंकि फॉरेस्ट में रहते हैं तो उनकी लाइफ पर भी कहीं ना कहीं इम्पैक्ट पड़ेगा डिफोरेस्टेशन का। ठीक है, आपने मूवी में भी देखा होगा बहुत जगह जैसे पेड़ पौधे कटते हैं तो वहाँ पर जो रहने वाली जनता होती है वो आंदोलन कर देती है। तो इसी तरीके से वहाँ पर जो ह्यूमन बींग्स रह रही हैं, निवास कर रही हैं, उनकी लाइफ भी इफेक्ट हो जाएगी। आगे बात करते हैं control measures for the deforestation. Control measures क्या है डिफोरेस्टेशन की, जैसे सस्टेनेबल लॉगिंग प्रैक्टिसेस, यानी कि सस्टेनेबल लॉगिंग प्रैक्टिस मतलब कि हमें जो कटान करना है उसको इस तरीके से मेंटेन करके चलना है कि हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट की तरफ ध्यान दें, ठीक है, यानी कि रिसोर्सेज की कमी ना हो, उससे हमारे Environment को इम्पैक्ट ना हो। Protected areas and conservation reserves, ठीक है, प्रोटेक्टेड एरियाज और कंजर्वेशन रिजर्व्स को भी हमें ध्यान रखना है, यानी कि establishing and maintaining protected areas and conservation reserves can help preserve critical habitats and biodiversity. मतलब हम पर्टिकुलर रीजन को भी ध्यान में रखते हुए हमें इस डिफॉरेस्टेशन को कंट्रोल करना है, है ना। मतलब कहीं पर हमें फॉरेस्ट की ज़रूरत है, उसके मतलब वहाँ पर रहने वाली वाइल्ड लाइफ या फिर उनके आवास को अगर हमें बचाना है, क्योंकि हमने एक वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट अभी पढ़ा है लास्ट वीडियो में, है ना, तो उसको ध्यान में रखते हुए भी हमें कहीं ना कहीं डिफॉरेस्टेशन को कंट्रोल करना है। एफोरेशन एंड द रिफॉरेस्टेशन, यानी कि plant trees and the deforested lands and areas affected by logging helps restore ecosystem and absorb the carbon dioxide. मतलब कहने का ये है कि क्योंकि आपका जो फॉरेस्ट होते हैं, जो ट्रीज होते हैं, वो कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करते हैं और ऑक्सीजन प्रोवाइड कराते हैं, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है जिसको हमें ध्यान रखना है, है ना। और अगर हम कोई भी रोड बनाने के लिए प्लांट्स को कट कर रहे हैं तो जितने प्लांट्स हमने काटे हैं उससे अधिक मात्रा में हम कोशिश करें कि वहाँ पर प्लांट लगाए भी, है ना। तो क्योंकि डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी है, लेकिन उस डेवलपमेंट को ध्यान में रखते हुए हमें ये भी ध्यान रखना है कि Environment जहाँ पर हम रहने वाले हैं वो भी हेल्दी हो, तो उस पर भी हमें काम करना पड़ेगा, है ना। Agro forestry practice, integrating trees into the agriculture landscape can provide economical benefits while preserving some of the ecological functions of the forest. मतलब कुछ क्या होता है कि इस तरीके से प्लांट लगाए जाते हैं जिससे कि हम इकोनॉमिकली बेनिफिट ले सकें, तो वो ठीक है, लेकिन उसके लिए हमें मेंटेन करके चलना है बैलेंस को। Strict law enforcement, enforcing laws against the illegal logging and the deforestation is essential to curb the unsustainable practices. मतलब हमें वही चीज़ है, किसी चीज़ को अगर प्रोटेक्ट करना है तो उसके लिए लॉ तो आपको बनाना पड़ेगा, पेनल्टीज तो आपको रखनी पड़ेंगी। तो वही चीज़ यहाँ पर बताई गई कि स्ट्रिक्ट लॉ हमें बनाने पड़ेंगे जिससे कि हम डिफॉरेस्टेशन को रोक सकें, ठीक है। चलिए आगे बात करें, कम्युनिटी का इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़रूरी है, क्योंकि पेड़ पौधे हम लोग आप लोग ही काटते हैं, तो हमारा इन्वॉल्वमेंट, हमें अवेयरनेस होना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट जो पॉइंट है वो यही है, education and the awareness about the deforestation. तो ये दोनों पॉइंट्स भी इंपॉर्टेंट है for the control of the deforestation, क्योंकि हम लोग ही पेड़ काट रहे हैं, है ना। ऐसा तो है नहीं कि जो जंगली जानवर हैं वो पेड़ काट कर कहीं लेकर जा रहे हैं, नहीं, क्योंकि हम अपने ही बेनिफिट के लिए पेड़ों, पेड़ों का कटान कर रहे हैं, डेवलपमेंट के लिए पेड़ों का कटान कर रहे हैं। तो अगर हमें नीड है तो that means उसके साथ साथ हमें बैलेंसिंग में रखकर चलना है कि अगर हमने दो पेड़ काटे हैं तो हमें दो पेड़ नए बनाने भी हैं, है ना। तो ये सारी चीज़ें हमारे अंदर एजुकेशन और अवेयरनेस की ज़रूरत है और हमारा इन्वॉल्वमेंट भी बहुत ज़रूरी है। तो that means deforestation is a complex issue that require a multifaceted approach involving the government policies, corporate responsibilities and the community participation to achieve the sustainable solution. ठीक है, मेन चीज है सस्टेनेबल डेवलपमेंट की, तो उसके लिए हमें सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए इस पर काम करना है। ठीक है, क्लियर। तो I hope deforestation के डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जा सकते हैं वो आपको क्लियर हो गए होंगे। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट जो है आपका critically examine the role of the chemical fertilizers and the pesticides used in the agriculture. अभी आपने जैसे पेस्टिसाइड्स की हमने बात की, तो जो वायु, अ, bhopalgastragedy हुई थी वो भी एक पेस्टिसाइड्स टाइप की कंपनी इंडस्ट्री जो थी उसकी वजह से हुई थी। तो कहीं ना कहीं जो एग्रीकल्चर में अपने हम खेती में जो फर्टिलाइजर्स या पेस्टिसाइड्स यूज करते हैं उनका भी कहीं ना कहीं हमारे हेल्थ पर, एग्रीकल्चर का इन, अ, मतलब Environment पर इम्पैक्ट पड़ता है। तो उन पर हम बात करते हैं क्या उनका रोल है। The use of the chemical fertilizers and the pesticides in the agriculture has many impact on the environment, human health, long term sustainability of agriculture's practice. Here is a critical examination of the role of the chemical fertilizers and the pesticides in the agricultures. ठीक है, मतलब कहने का ये है जो केमिकल्स हम फर्टिलाइजर्स या पेस्टिसाइड्स की फॉर्म में यूज कर रहे हैं एग्रीकल्चर में, उसका कहीं ना कहीं इम्पैक्ट Environment के साथ साथ ह्यूमन हेल्थ पर भी हो रहा है। ठीक है, तो इनको ही हमें ध्यान में रखना है, इन पर भी हमें बात करनी है। तो जैसे बात करें केमिकल फर्टिलाइजर्स की, तो इसके कुछ पॉजिटिव एस्पेक्ट्स भी होते हैं, कुछ नेगेटिव एस्पेक्ट्स भी होते हैं। तो पहले हम पॉजिटिव इंपैक्ट्स की बात करेंगे फर्टिलाइजर्स की, फिर निगेटिव इंपैक्ट्स, और फिर पेस्टिसाइड्स के पॉजिटिव इंपैक्ट की बात करेंगे और फिर निगेटिव इंपैक्ट की। तो उससे पहले आप वीडियो को अगर लाइक नहीं किया है तो अभी तक लाइक कर दीजिए तो जल्दी से, और अगर पहले स्टार्टिंग में शेयर नहीं किया था तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए जिससे कि वो भी लाभ उठा सके, क्योंकि यहाँ से आपको दो से तीन क्वेश्चन मिलने वाले हैं आपके मेन एग्जाम में। चलिए पॉजिटिव एस्पेक्ट की बात करें फर्टिलाइजर्स को यूज करने की, तो increase crop yields. मतलब chemical fertilizers provide the essential nutrients to the plant, promoting rapid growth and increase crop yields. मतलब जहां पर आपने फर्टिलाइजर यूज किया है तो वो आपके प्लांट्स को न्यूट्रिएंट प्रोवाइड कराता है एक पर्टिकुलर अमाउंट में, जिससे कि आपका जो मतलब फसल है, क्रॉप है, वो जल्दी ग्रोथ करती है और इंक्रीज होती है। That means this has been crucial in meeting the growth and demand of the food, जिससे कि फूड जो है वो जल्दी ग्रोथ हो जाता है और जब उसकी डिमांड है तब हम उसको मतलब तैयार कर सकते हैं। तो ये एक पॉजिटिव एस्पेक्ट हो गया, ठीक है। फिर आते हैं nutrient balance. Fertilizers can tailored to provide the specific nutrients lacking in the soil, helping to maintain a balanced nutrient profile for optical plant growth. मतलब कहने का ये है कि न्यू फर्टिलाइजर्स जो हम यूज करते हैं वो जो हमारी क्रॉप है उसको बैलेंस फॉर्म में न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड कराती है। जैसे सपोज किसी सॉइल में एक एबिलिटी नहीं है कि वो गेहूं उसमें हो सके, लेकिन हम फर्टिलाइजर्स का यूज करके उसको पर्टिकुलर अमाउंट में न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करा देते हैं और वो उस पर्टिकुलर मिट्टी में भी हम ग्रो कर सकते हैं गेहूं या धान। मतलब उस तरीके के किसी एक पर्टिकुलर रीजन में एक पर्टिकुलर टाइप की खेती करने के लिए हम उसमें फर्टिलाइजर्स का हेल्प ले सकते हैं, जिससे कि वो अच्छे बैलेंस फॉर्म में ग्रोथ कर सके, ठीक है, क्योंकि हर सॉइल में हर तरीके के न्यूट्रिएंट्स अवेलेबल नहीं होते हैं। आगे करते हैं cost effectiveness. In the short term chemical fertilizers can be more cost effective for the farmers compare to the organic alternatives as they are often rapidly available and easy to apply. मतलब कहने का ये है कि कॉस्ट इफेक्टिव भी हैं और इजीली अवेलेबल भी रहते हैं, जिससे कि हम उनको तुरंत अप्लाई कर सकें। अगर हम कंपेयर करें फर्टिलाइजर्स को ऑर्गेनिक अल्टरनेटिव्स के साथ, तो ऑर्गेनिक जो फर्टिलाइजर्स होते हैं वो इजीली नहीं मिल पाते या वो इजीली हम उनको नहीं बना सकते हैं, तो उसकी वजह से या फिर उसको ध्यान में रखते हुए ये एक पॉजिटिव इम्पैक्ट है केमिकल फर्टिलाइजर्स का। अब इसके निगेटिव इम्पैक्ट्स क्या हैं, निगेटिव एस्पेक्ट्स क्या हैं, वो हम देखते हैं। एनवायरमेंटल पॉल्यूशन, एनवायरमेंट पॉल्यूट होता है। Excessive use of the chemical fertilizers can lead to nutrient run off, causing water pollutions and contributing to issues like the algae blooms in the water bodies, है ना। एल्गीज के ब्लूम्स जो वाटर बॉडीज में होता है उसमें कंट्रीब्यूट करता है। न्यूट्रिएंट्स रन ऑफ हो जाते हैं आपके केमिकल फर्टिलाइजर्स के यूज से, वाटर पॉल्यूशन आपको देखने को मिलता है। वहीं पर बात करें दूसरा, सॉइल हेल्थ डिग्रेडेशन। सॉइल की जो हेल्थ है वो भी कहीं ना कहीं डिक्रीज होती है, क्योंकि आप ज़्यादा जितने ज़्यादा फर्टिलाइजर्स का यूज़ करेंगे उसमें जो सॉइल के न्यूट्रिएंट्स थे वो खत्म हो जाएंगे, है ना। लॉन्ग टर्म रिलायंस एंड और केमिकल Reliance on the chemical fertilizers without the incorporating organic matters can result in the degraded soil health, जिससे कि सॉइल की हेल्थ जो है वो डिक्रीज होती चली जाती है, affecting its structure and the microbial diversities. ठीक है, तो कहीं ना कहीं ज़्यादा अमाउंट में अगर आप फर्टिलाइजर्स का यूज़ कर रही हैं तो सॉइल की जो हेल्थ है, मिट्टी की जो हेल्थ है, वो कहीं ना कहीं अफेक्ट होगी। नेक्स्ट आते हैं ग्रीन हाउस गैस एमिशन। जो ग्रीन हाउस गैसेज हैं उनका एमिशन भी ज़्यादा मात्रा में देखने को मिलेगा। Some fertilizers contribute to the release of the nitrous oxide, a potent green house gases which contribute to the climate change, और जिस वजह से वे कंट्रीब्यूट करते हैं क्लाइमेट चेंज में। ठीक है, और वो एक अलग से एक पर्टिकुलर इशू बन जाता है Environment को देखते हुए। ठीक है, तो ये निगेटिव एस्पेक्ट्स हो गए आपके केमिकल फर्टिलाइजर्स को यूज करने के। अब अगर केमिकल पेस्टिसाइड्स के यूज की बात करते हैं हम, तो इसके पॉजिटिव एस्पेक्ट्स क्या हो जाता है, क्रॉप प्रोटेक्शंस, क्रॉप को प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराते हैं। Pesticides help control pests, disease and the weeds, preventing crop losses and ensuring a constant food supply. मतलब वो जो क्रॉप्स होती हैं उनको डिफरेंट टाइप्स की डिसीज से प्रोटेक्ट करते हैं आपके पेस्टिसाइड्स। ये पॉजिटिव इंपैक्ट हो गया। वहीं पर इंक्रीज फार्म एफिशिएंसी, जो फार्म्स होती हैं उनकी एफिशिएंसी को इंक्रीज कर देता है। मतलब पहले जो आपकी क्रॉप हो रही थी वो अगर मतलब एक कुंटल हो रही थी तो उसको आप बढ़ा देगा, वो डेढ़ कर देगा, दो कर देगा, तो वो आपकी एफिशिएंसी बढ़ जाएगी। Pesticides enable large scale farming by protecting crops from the various threats, मतलब जो डिजीज से प्रोटेक्ट कर रहा है इस वजह से जो आपकी क्रॉप की क्वांटिटी है वो बढ़ जाएगी, है ना। Allowing for higher efficiency in term of the production, production के हिसाब से अगर या पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो इंक्रीज कर देता है एफिशिएंसी को। वहीं पर reduce human exposure to harmful pathogens, मतलब pesticides help protecting the frameworks and consumers from disease carried by the pest such as those transmitted by the mosquitoes. मतलब कुछ हार्मफुल जो चीजें होती हैं या फिर जो थिंग्स होती हैं, बींग्स होती हैं, वो क्या करता है उससे भी कहीं ना कहीं प्रोटेक्ट करता है। जैसे मॉस्किटोज, पेस्टिसाइड्स के यूज से मॉस्किटोज किल हो जाते हैं तो वो कहीं ना कहीं प्रोटेक्ट कर रहा है ह्यूमन को, तो ये भी एक पॉजिटिव एस्पेक्ट हो जाता है पेस्टिसाइड्स का यूज। लेकिन निगेटिव एस्पेक्ट की अगर हम बात करें तो सबसे पहला निगेटिव इम्पैक्ट या एस्पेक्ट जो होता है वो एनवायरमेंटल ही होता है। फिर रेसिड्यूज इन द फूड्स होता है। Pesticide residues can remain in the crop and enter the food chain, potentially posing health risk to consume over time. मतलब जो हम पेस्टिसाइड्स यूज कर रहे हैं वो हम जब हमने उनको यूज किया क्रॉप में तो वो क्रॉप में भी आ जाते हैं, उनकी सीड्स में भी आ जाते हैं और सीड्स से हमारी फूड चैन में आ जाएंगे और फूड चैन में जैसे ही एंटर हुए तो that means वो फूड चैन को क्या कर देते हैं, अनहेल्दी कर देते हैं, क्योंकि फाइनली उस फूड को कंज्यूम तो हम ही करेंगे ना, तो हमारी हेल्थ वहां पर क्या हो जाएगी, अफेक्ट हो जाएगी। वहीं पर development of the pesticide resistance है ना, ये भी निगेटिव एस्पेक्ट हो जाता है। Over reliance on certain pesticides can lead to the development of the resistance in the pest pollutions, uh, pollutions, making the pesticides less effective over times, है ना। तो समय के साथ साथ जैसे जैसे टाइम ज़्यादा होगा तो उनका जो इम्पैक्ट है वो लेस इफेक्टिव हो जाएंगे, तो ये भी एक निगेटिव एस्पेक्ट हो जाता है आपका पेस्टिसाइड्स को यूज़ करने का एग्रीकल्चर में, ठीक है। क्लियर, I hope दोनों कॉजेज और उसके पॉजिटिव एंड निगेटिव इम्पैक्ट क्या होते हैं आपको क्लियर हो गए होंगे, ठीक है। अब बात करते हैं हम व्हाट इज द यूट्रोफिकेशन, है ना। तो इस पे किस तरीके के क्वेश्चन पूछा गया है कि what is the eutrophication, briefly describe the process of the eutrophication to lakes, what remedial measures do you suggest for the control of the eutrophication of water bodies। मतलब कहने का ये है कि यूट्रोफिकेशन क्या होता है, कैसे ये बनता है, यानी कि इसका क्या प्रोसेस है। लेक मतलब ये एक तरीके से वाटर में क्रिएट होता है, वाटर इकोसिस्टम ये बनता है, और क्या रेमेडियल मेजर्स हैं इसको कंट्रोल करने के वाटर बॉडीज के अंदर। तो ये क्वेश्चन है, इसमें तीन तरीके से इस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया है। तो सबसे पहले हम यूट्रोफिकेशन के बारे में बात कर लेते हैं। तो eutrophication is a process in which a water body such as the lake और pond becomes overly enriched with the nutrients, particularly phosphorus and nitrogen। मतलब कहने का ये है कि यूट्रोफिकेशन एक ऐसा प्रोसेस है जो वाटर बॉडीज में होता है, और जैसे कि लेक या पॉन्ड की अगर हम बात करें जिसमें ओवरली इंक्रीज हो जाते हैं न्यूट्रिएंट्स, पर्टिकुलरली फास्फोरस और नाइट्रोजन, मतलब फास्फोरस और नाइट्रोजन की मात्रा जो है वो अत्यधिक बढ़ जाती है। मैंने यहाँ पर हिंदी में भी लिखा हुआ है, यूट्रोफिकेशन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें एक जल निकाय मतलब लेक या पॉन्ड में, वाटर बॉडी में, जैसे झील या तालाब की बात करें, पोषक तत्व विशेष रूप से फास्फोरस और नाइट्रोजन की अधिकता हो जाती है, है ना। और इससे क्या होता है, this excess nutrient load stimulated excess growth of the algae and other aquatic plants, जिससे क्या हुआ कि उस वाटर बॉडी में फास्फोरस एंड नाइट्रोजन मतलब कि न्यूट्रिएंट्स की मात्रा बढ़ गई, जिससे आपकी जो एल्गीज होते हैं या अदर एक्वेटिक प्लांट्स होते हैं वो लार्ज अमाउंट में मतलब बहुत जल्दी ग्रो कर जाते हैं, leading to change in the ecosystem and water quality, जिससे क्या होगा, इकोसिस्टम में वाटर के चेंज आ जाएगा और वाटर क्वालिटी में भी कहीं ना कहीं चेंज देखने को मिलता है। The process of the eutrophication typically occurs due to the human activities such as the agricultural runoff, sewage discharge and the use of the fertilizers. और ये जो प्रोसेस है यूट्रोफिकेशन का, ये मुख्यतः ह्यूमन एक्टिविटीज से होता है, जैसे एग्रीकल्चर रन ऑफ, मतलब एग्रीकल्चर का जो रन ऑफ आता है वो अगर हम किसी तालाब में या किसी झील में मिला देते हैं, सीवेज डिस्चार्ज होता है वो झील में मिल जाता है या तालाब में जाकर, या फिर जो फर्टिलाइजर्स हम खेती में यूज़ करते हैं वो भी कहीं ना कहीं इम्पैक्ट करते हैं। सपोज आपने कहीं पे कोई केमिकल फर्टिलाइजर किसी प्लांट में डाल दिया तो आप देखते होंगे कि वो एकदम से बहुत जल्दी ग्रोथ कर गया। पहले वो ग्रोथ कम कर रहा था, जैसे आपने फर्टिलाइजर डाला तो वो ग्रोथ कर गया। तो वही चीज़ है क्योंकि उसमें न्यूट्रिएंट की मात्रा बढ़ गई है। और यही चीज़ अगर वाटर बॉडीज में जाती है तो उसमें जो भी प्लांट्स हैं एक्वेटिक या एल्गीज हैं वो बहुत सडनली एक्सेसिव फॉर्म में ग्रोथ कर जाती है, है ना। तो यह अतिरिक्त पोषक जो हमें, अ, मतलब लार्ज अमाउंट में न्यूट्रिएंट्स मिल रहे हैं वो शैवाल या अन्य जल-, जलीय जो पौधे होते हैं वो उत्तेजित होकर अधिक मात्रा में अत्यधिक वृद्धि करने लगते हैं, जिससे क्या होता है जो, अ, वाटर इकोसिस्टम है या जो वाटर है उसकी जो गुणवत्ता है उसमें परिवर्तन आ जाता है, है ना। तो ये सब चीज़ें जो ह्यूमन्स बीइंग हैं उनकी वजह से ही या उनकी एक्टिविटीज़ की वजह से ही देखने को मिलती हैं। अब क्या है प्रोसेस इसका यूट्रोफिकेशन का, तो सबसे पहले न्यूट्रिएंट इनपुट, जैसा मैंने बताया आपको डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स में न्यूट्रिएंट्स आते हैं वाटर बॉडीज में। Excessive amount of the phosphorus and the nitrogen enters the water bodies from the various sources, primarily human related activities like the agriculture runoff and the water, uh, waste water discharge, है ना। इनसे जो फॉस्फोरस एंड नाइट्रोजन की मात्रा है वो एक्सेसिव अमाउंट में एंटर कर जाती है वाटर बॉडी में। एल्गल ब्लूम, जिससे कि एल्गीज जो होते हैं या फिर वाटर प्लांट्स जो होते हैं वो अत्यधिक मात्रा में तेजी से बढ़ जाते हैं। The increase nutrient levels stimulated the rapid growth of the algae and the other aquatic plants. This can result in the formation of the dense algal blooms on the water surface, जिससे कि एकदम से बहुत अधिक मात्रा में एल्गल्स जो होते हैं वो बनना स्टार्ट हो जाते हैं, ग्रोथ करना स्टार्ट हो जाते हैं। आगे बात करें प्लांट डिकम्पोजिशन की, तो as the algae die and sink to the bottom, यानी कि जब डिकम्पोजिशन की अगर हम बात करें तो जो एल्गीज बहुत जल्दी ग्रोथ किए थे वो धीरे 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 क्या हो जाएँगे, डाई भी होंगे, है ना, और वो बॉटम पे चले जाते हैं नीचे। They are decompose by the bacterias, और वो बैक्टीरियाज की मदद के द्वारा डिकम्पोज किए जाते हैं। This decomposition process consume oxygen in the water, है ना, और वो जब डिकम्पोज कर रहे हैं बैक्टीरियाज तो वो ऑक्सीजन कंज्यूम करेंगे वाटर बॉडी से। देन ऑक्सीजन डिप्लीशन, जिससे क्या होगा, ऑक्सीजन का जो लेवल है वो घट जाएगा। The increase decomposition process deplete the dissolve oxygen in the water, creating oxygen poor condition, जिससे क्या होगा, एकदम से ऑक्सीजन की जो मात्रा है वो कम हो जाएगी, वो पुअर हो जाएगी वाटर में, specially in the deeper layer of the water body. Generally जो डीप में नीचे गहराई में वाटर बॉडीज हैं वहां पर, जिससे क्या होगा, fish kills and the habitat degradation. The reduce in the amount of the oxygen level harm fish and other aquatic organism, leading to the fish kills and a decline in the biodiversity. मतलब जिससे क्या हुआ, ऑक्सीजन की जो क्वालिटी थी उसमें कहीं ना कहीं डिक्रीमेंट हुआ, जिससे क्या हुआ, जो फिशेज उसमें रह रही थी या एक्वेटिक जो अल, अगर अलग ऑर्गेनिज्म रह रहे थे वो वहां पर डाई होना स्टार्ट हो गए। Additionally the accumulation of the organic matters on the lake bed can release additional nutrients particulate the cycle, जिससे कि वहाँ की जो बायोडाइवर्सिटी है या इकोसिस्टम है या फूड चेन है वो सब क्या हो गई, डिस्टर्ब हो जाती है वहाँ पर। तो ये प्रोसेस है यूट्रोफिकेशन का, कैसे यूट्रोफिकेशन होता है, ठीक है। अब रेमेडी मेजरमेंट की बात अगर हम करते हैं तो जो कॉजेज हैं उन पे ही हमें कंट्रोल करना है जिस वजह से ये हो रहा है, है ना। तो remedial measure of the eutrophication control में जैसे रिड्यूसिंग न्यूट्रिएंट इनपुट्स, जो न्यूट्रिएंट्स इनपुट्स वाटर बॉडीज में जा रही हैं उन्हें कहीं ना कहीं हमें रिड्यूस करना है। जैसे first one is the control agriculture run off, जो एग्रीकल्चर से वेस्टेज जा रहा है उसको हमें कंट्रोल करना है। सीवेज ट्रीटमेंट उसको हमें कंट्रोल करना है। Next vegetative buffer zones, vegetative buffer zones को भी हमें ध्यान में रखना है, जिससे कि जो वेजिटेबल्स फॉर्म में वेस्ट है वो भी आपका वाटर बॉडीज में ना जाए और जिससे कि वहाँ पर न्यूट्रिएंट्स की मात्रा ना बढ़े और आपकी एल्गीज जो है वो एकदम से ग्रो ना करें, है ना। फॉस्फोरस रिमूवल टेक्नोलॉजीज, हमें इस पे ध्यान देना है। Implement the technologies such as the constructed wetlands और the phosphorus removing chemicals to reduce the phosphorus level in the water bodies. मतलब जो फॉस्फोरस का लेवल बढ़ जाता है उसको रिड्यूस करने की हमें कोई टेक्नोलॉजी इंप्लीमेंट करनी है जिससे कि वाटर बॉडी से फॉस्फोरस की मात्रा को रिड्यूस किया जा सके, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं पब्लिक अवेयरनेस एंड एजुकेशन, बहुत ज़रूरी है क्योंकि हम लोगों के एग्रीकल्चर से ही रन ऑफ जाता है या फिर हमारे ही घरों से सीवेज निकलता है, वो सारी चीज़ें जब तक हमारे अंदर अवेयरनेस नहीं होगी, एजुकेशन नहीं होगी, दैट मीन्स नॉट पॉसिबल, ठीक है। तो आगे and last point is the integrated wastage management, और इसको भी मैनेजमेंट की जरूरत है। Adopt an integrated wastage management approach that considers the entire ecosystem and addresses land use practices, urban planning and water management in a holistic manner. एक पर्टिकुलर मैनर में इसको कंट्रोल करना, मैनेज करने की जरूरत है, अदरवाइज वाटर इकोसिस्टम जो है वो बहुत मा-, अधिक मात्रा में अफेक्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, आगे बात करते हैं। Addressing eutrophication requires a comprehensive and a collaborative effect involving government agencies, communities and the industries. सबको यहाँ पर कंट्रीब्यूशन करना है। Sustainable land use practices, nutrient management and the protection of water qualities are essential component of the effective eutrophication and control measures. ठीक है, तो ये एक तरीके का यूट्रोफिकेशन आप वाटर बॉडीज में देखते हैं और इसको कंट्रोल करना, इस पे काम करना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज इकोसिस्टम कहीं ना कहीं अफेक्ट होगा और वो एक फूड चेन जो होती है उसको अफेक्ट करेगा। ठीक है, तो ये यहाँ पर कुछ अमाउंट में मैंने यहाँ पर एक्सप्लेनेशन हिंदी में भी आपको प्रोवाइड कराने की कोशिश की है कि कुछ बच्चे कहते हैं कि सर हम हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिख सकते हैं, तो थोड़ा सा मैटर इस तरीके से ईजी करने के लिए उन बच्चों के लिए ये चीज़ें यहाँ पर इंट्रोड्यूस की गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन किस तरीके से पूछा जाएगा, ओजोन लेयर से रिलेटेड। तो what do you mean by the term ozone hole? Ozone hole से आप क्या समझते हैं? Discuss the reaction involve in the formation and the depletion of the ozone layer. Ozone layer कैसे फॉर्म होती है, कैसे इसका डिप्लीशन हो रहा है, इसके बारे में बात करनी है। And also explain the cause, effect and control of the ozone layer depletion. तो ये क्वेश्चन आपका पूछा गया था लास्ट सेमेस्टर एग्जाम में। ठीक है, तो सबसे पहले ओजोन होल की बात कर लेते हैं हम। ये सारे टॉपिक डीपली हमने डिस्कस कर लिए हैं, ठीक है, लेकिन ये क्वेश्चन की फॉर्म में लेकर आना इसलिए जरूरी हुआ क्योंकि ये इंपॉर्टेंट टाइप के क्वेश्चन हैं। इनको आपको क्वेश्चन की फॉर्म में रिप्रेजेंट करने का मोटिव यही था कि आपको किस तरीके से क्वेश्चन दिया जाएगा और किस किस तरीके से आपको उसको एक्सप्लेन करना है। ठीक है, तो ओजोन होल की बात करें, the ozone hole refers to a thinning of the ozone layer in the earth stratosphere, particularly over Antarctica. मतलब ओजोन होल जो है एक तरीके से एक थिन जो होल है वो देखा गया है ओवर द अंटार्कटिका, है ना। The ozone layer is crucial because it shield up from the harmful effect of the ultraviolet radiation coming from the sun. Ozone layer बहुत ही क्रूशियल रोल अदा करती है हमारे Environment में, क्योंकि ये प्रोटेक्ट करती है एक जो हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेज का रेडिएशन होता है सन से, उन रेज से हमें प्रोटेक्ट करती है। दिस थिनिंग द और depletion of the ozone allow more ultraviolet rays to reach the earth surface, posing risk of living organism. अगर ये आपका जो डिप्लीशन है ओजोन लेयर का ये बढ़ता है तो क्या होगा कि अधिक मात्रा में अल्ट्रावायलेट रेज आएंगी अर्थ के सरफेस पर, जो कहीं ना कहीं रिस्क है आपके लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए, ठीक है। अब रिएक्शंस की बात कर लेते हैं, कैसे आपका फॉर्मेशन होता है डिप्लीशन लेयर का और कैसे डिप्लीशन हो रहा है। तो ओजोन फॉर्मेशन की अगर हम बात करें तो ओजोन जिसको हम ओ थ्री बोलते हैं, यानी कि इसमें ऑक्सीजन के तीन मॉलिक्यूल्स होते हैं, is form naturally in the stratosphere, ये नेचुरली बनती है, फॉर्म होती है स्ट्रेटोस्फीयर में through a process where oxygen molecules, जहां पर ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल, क्योंकि ऑक्सीजन में टू मॉलिक्यूल्स होते हैं, are broken apart by the ultraviolet radiation from the suns, है ना, जो ब्रेक कर दिया जाता है अल्ट्रावायलेट रेज जो सन से आ रही हैं उनके द्वारा, and the broken oxygen atom that's the O then combine with other oxygen molecules O two to create the ozone layer. मतलब कहने का ये है कि जो आपका ओजोन फॉर्मेशन होता है वो इन्हीं अल्ट्रावायलेट रेज के रेडिएशन से होता है जिनको ये रोकती है अर्थ के सरफेस पर आने से, क्योंकि ये क्या करता है, ये आपके ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल को ब्रेक करता है और फिर वो जब ब्रेक होकर ऑक्सीजन के दो मॉलिक्यूल्स बन गए तो वो फिर एक मॉलिक्यूल, जैसे ये ऑक्सीजन है इसको ब्रेक किया अल्ट्रावायलेट रेज ने, इधर से सन से अल्ट्रावायलेट रेज आ रही हैं तो ये एक ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल आपको इधर मिला, एक ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल इधर मिला, आगे जाकर ये O2 के साथ रिएक्ट करता है, then it becomes the O three. Same as it is ये नेक्स्ट ऑक्सीजन के साथ क्या करता है, मिलता है, तो then it also becomes the O three. तो ये इस तरीके से ओजोन का फॉर्मेशन होता है, ये नेचुरली होता है स्ट्रेटोस्फीयर में, ठीक है। तो ये ओजोन का फॉर्मेशन हो गया। ओजोन के डिप्लीशन की अगर हम बात करें तो man made chemical called the chlorofluorocarbon, C F C जो होता है, ये जो मैन मेड केमिकल है chlorofluorocarbon and the halons are the main culprits in the ozone layer depletion, यानी कि ये मेन रीजंस हैं जो ओजोन के डिप्लीशन में इन्वॉल्व हैं, जिनकी वजह से ओजोन लेयर डिप्लीट हो रही है, मतलब उसमें गिरावट आ रही है। When these chemicals reach the stratosphere, जब ये केमिकल्स स्ट्रेटोस्फीयर पे जाते हैं, वहां तक पहुंचते हैं, they release the chlorine and the bromine atoms through a series of the reactions, यानी कि ये क्या क्रिएट करते हैं, क्लोरीन एंड ब्रोमीन्स के एटम जो रिएक्ट करते हैं फिर इसके साथ ओजोन लेयर के और उसको क्षति पहुंचाते हैं, है ना। These chlorine and bromine atoms then break apart ozone molecules, जो ओजोन मॉलिक्यूल्स होते हैं ओ थ्री, इनके साथ रिएक्ट करके क्लोरीन एंड ब्रोमीन के एटम्स इसको क्या करते हैं, ब्रेक कर देते हैं, leading to the reduction in the ozone layer, जिस वजह से ओजोन लेयर जो है वो रिड्यूस होती है, उसके लेवल में रिड्यूस हो जाता है, यानी कि वो क्या कहते हैं, गिरावट देखने को मिलती है ओजोन लेयर में। ठीक है, डिप्लीशन हो गया ओजोन लेयर का। आई होप ये भी आपको समझ में आया होगा कैसे ओजोन लेयर डिप्लीट हो रही है और कैसे फॉर्मेशन हो रहा है, वो भी आपको क्लियर हुआ होगा। अब आते हैं causes of the ozone layer depletion, यानी कि ओजोन लेयर के डिप्लीशन में, क्षति में क्या-क्या कारण है, क्या-क्या कॉजेज हैं, उसकी हम बात कर लेते हैं। The primary cause is the human made chemical like the chlorofluorocarbons and the halons commonly found in the refrigerants, aerosolar propellants, यानी कि जो ठंडी चीज़ें होती हैं उनमें सब में ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स देखने को मिलते हैं, एंड सम इंडस्ट्रियल प्रोसेस, और अदर इंडस्ट्रियल प्रोसेस भी हैं जो कहीं ना कहीं ये प्रोड्यूस करते हैं या इसके लिए कारण बने हुए हैं। ठीक, next, human activities release these chemicals into the atmosphere, और ह्यूमंस की जो एक्टिविटीज हैं ये इन केमिकल्स को एटमॉस्फेयर में रिलीज कर रही हैं। And one they reach the stratosphere, और जैसे ही ये स्ट्रेटोस्फेयर पे जाते हैं they break down ozone molecules, और वो ब्रेक डाउन कर देते हैं ओजोन मॉलिक्यूल्स को। ठीक है, तो ये कॉज हो गए ओजोन लेयर डिप्लीशन के। वहीं पर effects of ozone layer depletion की बात अगर हम करें तो increase exposure of to the harmful ultraviolet rays can cause skin cancer, cataracts and the other health issues in the humans. मतलब जो ओजोन लेयर का डिप्लीशन हो रहा है उससे क्या होगा कि जो हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेज हैं वो अर्थ के सरफेस पर आएंगी और जो लिविंग थिंग्स हैं उनके स्किन को इफेक्ट करेंगी, जिससे कि स्किन कैंसर्स की समस्या या फिर अलग अदर तरीके की हेल्थ इश्यूज की समस्याएं देखने को मिलेंगी। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं। It can harm animals, animals को भी हार्म करेंगी, specially those in the oceans, जो ओशियंस में रहते हैं, and affect the growth of the phytoplankton, यानी कि जो प्लांट्स आपके किस में ग्रो करते हैं, वाटर बॉडीज में, उनको भी अफेक्ट करेगी, which form the basic of the marine food chain, है ना, जो मैराइन फूड चेन को अफेक्ट वहां पर करेगा। आगे ultraviolet radiation can also damage plants, impacting ecosystem and the agriculture. साथ ही साथ ये प्लांट्स को भी इम्पैक्ट करेंगी, जिससे कि एग्रीकल्चरल फॉर्म या इकोसिस्टम जो है वो भी इम्पैक्ट होगा। तो ये इफेक्ट्स है ओजोन लेयर डिप्लीशन के। ठीक है, तो आई होप ओजोन लेयर से जो भी डिफरेंट डिफरेंट तरीके से मैंने क्वेश्चन आपको समझाए वो क्लियर हो गए होंगे। ठीक है, अब कंट्रोल कैसे करेंगे ओजोन लेयर डिप्लीशन को, उस पर हम बात कर लेते हैं। तो जो जो एक्चुअली जो जो हम कॉजेज हैं या जो जो कारण इसके हो रहे हैं डिप्लीशन के, उन्हीं पर हमें कंट्रोल करना है। तो international agreement like the Montreal Protocols have been crucial in the phasing out the production and the use of the ozone depleting substances. जैसे मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है वो कहीं ना कहीं इंटरनेशनल एग्रीमेंट है जो ओजोन लेयर डिप्लीशन पर काम कर रहा है, उसको कंट्रोल कर रहा है। आगे, the use of the alternative substances that do not harm the ozone layers has been promoted in various industries. मतलब ऐसे अल्टरनेटिव सब्सटेंसेस को प्रमोट करना है जो ओजोन लेयर को हार्म ना पहुंचाएं, है ना। And public awareness and the education play a crucial role in the encouraging responsible use of the products that may contain the ozone depleting chemicals. यानी कि उन केमिकल्स का यूज नहीं करना है, पब्लिक अवेयरनेस इस तरीके से या उनको एजुकेशन प्रोवाइड करानी है जिससे कि पब्लिक उनको कम कर सके जिसमें आपके ऐसे केमिकल्स यूज हो रहे हैं जो ओजोन लेयर को अफेक्ट करते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से हम कंट्रोल कर सकते हैं। नोट में क्या लिखा हुआ है, the ozone layer is like the earth sunscreen, यानी कि ओजोन लेयर एक तरीके से हम कह सकते हैं कि अर्थ के लिए एक सन स्क्रीन है। जैसे आप फेस पर सनस्क्रीन क्रीम लगाते हैं ना, कि सन से जो आ रही हैं रेज, उससे आपका बॉडी या फेस क्या रहे, प्रोटेक्ट रहे, तो वैसे ही आप कह सकते हैं कि ओजोन लेयर जो है वो एक अर्थ के लिए सनस्क्रीन क्रीम का काम करती है। That's protecting us from the harmful sun rays, जो हमें हार्मफुल सन रेज से प्रोटेक्ट करती है। However certain human made chemicals, जैसे वहीं पर कुछ ह्यूमन मेड केमिकल्स जो होते हैं when release into the air break down this sunscreen, और जब वो केमिकल्स रिलीज होते हैं एयर में तो वो ब्रेक डाउन करते हैं इस सन स्क्रीन को जो अर्थ के का सन स्क्रीन है, and creating an ozone hole, और एक ओजोन होल क्रिएट कर देती है। This hole lets more dangerous rays reach us, जिस वजह से इस होल से फिर जो डेंजरस रेज हैं वो हमारे पास तक आती हैं and cause the health problem, और हमारे, हमारे बॉडी में हेल्थ प्रॉब्लम्स क्रिएट करती हैं। To fix this, countries agreed to the stop using these harmful chemicals and we are making progress in health healing the ozone layers by using the safer alternatives. मतलब जो केमिकल्स हम यूज कर रहे हैं जो हार्म करते हैं ओजोन लेयर को, उनकी जगह हमें अल्टरनेट्स उसके यूज करने हैं जिससे कि हम ओजोन लेयर को हीलिंग कर सकें, है ना। It's a reminder that our actions can affect the plants, but when we work together we can make positive changes. यानी कि अगर हम एक साथ मिलकर काम करें देन हम इस ओजोन लेयर डिप्लीशन से भी बच सकते हैं, इसको भी हम फिल कर सकते हैं। ठीक है, तो आई होप आपको ओजोन लेयर से संबंधित हर तरीके का क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। ठीक है, अब वो किसी भी तरीके का क्वेश्चन पूछ ले। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, give sustainable example to explain the causes, effect and remedies to the water borne and water induced disease. तो आज हम यहाँ पर जो इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि कॉजेज क्या हैं, इफेक्ट क्या है, रेमेडीज क्या हैं, किसके लिए, जो वाटर बॉर्न या वाटर इंड्यूस्ड डिजीज होती हैं। तो पहले अगर हम कारण की बात करते हैं, जल जनित बीमारियां यानी कि वाटर बॉर्न डिसीज की, तो उच्च बैक्टीरिया संख्या, मतलब जब वाटर में बैक्टीरिया की संख्या बढ़ जाती है देन दीज डिजीज प्रोड्यूस्ड। अगर पानी में अधिक मात्रा में बैक्टीरियाज होते हैं तो जल जनित बीमारियां फैल सकती हैं। जैसे कि उदाहरण के स्वरूप अगर हम बात करें, अगर कोई पानी से इन्फेक्टेड होता है तो उसे डायरिया हो सकता है, है ना। नाला प्रदूषण, गंदे नाले जल स्रोतों से संबंधित बीमारियों को बढ़ा सकते हैं, जैसे कि इंसेफेसाइड, इन्फेसाइड्स की प्रॉब्लम वहां पर क्रिएट हो सकती है। तो ये जल जनित बीमारियां होंगी। जलाधि निर्भर बीमारियों की अगर हम बात करें, बारिश से उत्पन्न संकट, जैसे बारिश के बाद भूमि पर जमा जल यानी पानी, वाटर जो है वो भर जाता है, तो उससे क्या होता है, मच्छरों के प्रवर्धन में कमी एंड बीमारियों के फैलने के लिए अधिक संभावना है, जैसे कि मलेरिया, है ना। तो वहाँ पर क्या होता है कि मच्छर क्रिएट होना स्टार्ट, मॉस्किटोज क्रिएट होना स्टार्ट हो जाते हैं और जिससे कि मलेरिया हो जाता है, मलेरिया की बीमारी फैलने लगती है। जल स्राव से होने वाली जो बीमारियां हैं, जैसे बाढ़ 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 आती है, है ना, जल प्रलय आती है, या बाढ़ टूटने की स्थिति में बीमारियों का फैलना और बढ़ जाता है, जैसे कि जल जनित डेंगू, है ना, डेंगू जो मच्छर होता है वो फैलता है और फिर वो डेंगू को फैला देता है। तो ये भी एक जलाधीन निर्भर बीमारी होती है। ठीक है, क्लियर हुआ। चलिए ठीक, आगे बात करते हैं प्रभाव की। तो जलजनित बीमारियों का प्रभाव क्या है, सेहत पर अगर हम बात करें तो डायरिया हो जाता है, जिससे कि पानी से होने वाले संक्रमण के कारण हो सकता है, बच्चों और बड़ों में सेहत को प्रभावित कर सकता है। ठीक है, वहीं पर सामाजिक प्रभाव की बात करें तो जलजनित बीमारियों का फैलाव समुदाय में भी सामाजिक परिस्थितियों को प्रभावित कर सकता है, क्योंकि सबको प्रभावित करने की संभावना हो जाती है। मतलब एक को प्रभावित किया तो देन वहां से दूसरे को भी प्रभावित कर सकता है, थर्ड फोर्थ फिफ्थ, इस तरीके से सामाजिक मतलब सोशल इफेक्ट भी यहाँ पर देखने को मिलता है। वहीं पर जलाधि निर्भर बीमारियों की बात करें तो स्वस्थ स्वास्थ्य प्रभाव वार्ड और जल जनित बीमारियों से बचाव के लिए सावधानी न बरतने पर स्वास्थ्य पर बड़ा प्रभाव हो सकता है, जैसे कि जीवन स्तर का गिरना और अस्तित्व पर सीधा असर, है ना, यानी कि हमारे बॉडी पर सीधा असर इसका देखने को मिलता है अगर हम अवेयर नहीं हुए या सावधानियां नहीं बरती। जैसे जनहित में ये मैसेज भी बरसात के समय में आपको मिलता रहता है कि आप कहीं पर भी वाटर को इकट्ठा न होने दें, अदरवाइज वहाँ पर जो डेंगू का मच्छर है वो पनपना स्टार्ट हो जाता है और डेंगू की बीमारी को फैला देता है। ठीक है, और दूसरा शिक्षा का प्रभाव यहाँ पर एजुकेशनल अवेयरनेस, क्योंकि लोगों को पता ही नहीं होता है कि वाटर को कहीं पे भरने नहीं देना, साफ वाटर को कहीं खुले में भरा हुआ नहीं होना चाहिए, है ना, जिससे कि वहाँ पर डेंगू का मच्छर क्रिएट ना हो या उससे अन्य बीमारी क्रिएट ना हो। जलानि निर्भर बीमारियों से पीड़ित लोगों को अधिक समझदारी और सुरक्षित जल उपयोग के लिए शिक्षा में विघ्न हो सकता है, यानी कि शिक्षा के प्रभाव से यहाँ पर ये सारी चीज़ें हो सकती हैं, जिससे कि डिफरेंट तरीके की बीमारियाँ देखने को मिलती हैं। अगर हम उपाय की बात करें यहाँ पर, तो उपाय में आपका जल जनित बीमारियों के लिए स्वच्छता सबसे ज़्यादा जो है वो स्वच्छता यहाँ पर है। नियमित बारिश जल संचार को बढ़ा सकती है, लेकिन स्वास्थ्य और हाइजीन के उच्च मानकों का पालन करना बीमारियों से बचा जा सकता है। जैसे कोरोना के समय में स्वच्छता का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी था, समय समय पर हाथ धुलना, मतलब गर्म पानी से गलारे कुल्ला करना, तो ये सारी चीज़ें हमें बहुत सारी बीमारी बीमारियों से दूर रख सकती हैं। वहीं पर पानी का उचित शोधन, पानी को ठंडा करने और शोधित करने के लिए उपयुक्त तकनीक का उपयोग करना जलजनित बीमारियों को रोक सकता है। मतलब शुद्ध पानी का हमें यूज़ करना है, उस मतलब गंदे पानी का हमें यूज़ नहीं करना है, जिससे कि हम बीमारियों से बच सकते हैं। और जलाधि निर्भर बीमारियों की अगर हम बात करें उस उपाय की, तो जल संचार का प्रबंधन, मतलब बाढ़ और जल जनित बीमारियों से बचाव के लिए सुरक्षित जल संचार और उचित प्रबंधन के लिए नीतियों का अनुसरण करना महत्वपूर्ण है, है ना। यानी कि जलाधि निर्भर बीमारियां वो मतलब इस तरीके से आप कह सकते हैं कि जो जल के इकट्ठे होने से, बहाव से या इस तरीके से होती हैं, और जल जनित बीमारियां जो हम कंज्यूम करते हैं वाटर, उसकी वजह से जो डिजीज होती है, है ना। क्लियर। तो ये उपाय है, इस तरीके से आप बच सकते हैं। सार्वजनिक स्वास्थ्य प्रक्रिया प्रक्रियाओं में जल जनित मतलब जल आधारित बीमारियों के खिलाफ सार्वजनिक स्वास्थ्य अभियान और शिक्षा से जनता को जागरूक करना आवश्यक है। यानी कि अवेयरनेस और एजुकेशन की बहुत ज़रूरत है, जिस वजह से हम कुछ जल जनित बीमारियों से डायरेक्टली बच सकते हैं, ठीक है, या जल निर्भर जो बीमारियां हैं उससे हम बच सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका इस तरीके के क्वेश्चन हो जाता है। अगर हम बात करें difference between the clean air and acidrain की, तो कंपैरिजन फॉर्म में भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। पहले हम बात कर लेते हैं साफ बारिश यानी कि क्लीन एयर, वो सॉरी cleanrain की अगर हम बात करते हैं तो कारण क्या है, cleanrain वायुमंडलीय प्रदूषण की कमी के कारण, मतलब जब किसी क्षेत्र के में जो एयर पॉल्यूशन है वो नहीं है या फिर बहुत कम मात्रा में है, तो वहां पर जब वो बारिश हो रही है that's called the clean air, क्योंकि वहां पर जब एयर से बारिश के ड्रॉप्स लेट आ रहे हैं तो वो पॉल्यूट नहीं हो रही है, और जब वो पॉल्यूट नहीं हो रहे तो that's called the clean air, है ना। इससे में निर्मित होने वाली बैक्टीरियाज और अन्य कीटाणुओं की कमी होती है, जिससे कि मतलब बैक्टीरियाज या कीटाणु जो होते हैं वो प्रोड्यूस नहीं हो पाते हैं। प्रभाव क्या होता है, साफ साफ बारिश पौधे, प्राणियों और जल स्रोतों के लिए उत्तम होती है और प्राकृतिक संतुलन को बनाए रखती है। रंग और गंध में अगर हम बात करें तो साफ बारिश सामान्यतः रंगहीन और सुगंधहीन होती है, मतलब वहां पर उसमें कोई कलर नहीं होता है, उसमें कोई दुर्गंध नहीं होती है। तो इस तरीके से आप साफ बारिश एक cleanrain को समझ सकते हैं। वहीं पर एसिडिक रेन की अगर हम बात करें तो एसिड बारिश इन इंडस्ट्रियल विकास और वायुमंडलीय प्रदूषण के कारण होती है, मतलब जहाँ पर बहुत ज़्यादा इंडस्ट्रीज होती हैं और वो वायु प्रदूषण करती हैं, मतलब एयर पॉल्यूशन करती हैं, तो वहाँ पर आप acidrain देखेंगे और जिससे विभिन्न रासायनिक यौगिकों का शामिल होना संभव हो जाता है, यानी कि उन वाटर ड्रॉपलेट्स के साथ आपके डिफरेंट टाइप्स के जो पॉल्यूटेंट्स होते हैं वो मिल जाते हैं और वो कहीं ना कहीं हार्म करते हैं आपको और सभी लिविंग थिंग्स या नॉन लिविंग थिंग्स को। प्रभाव क्या है? एसिड बारिश पौधों, जल स्रोतों और प्राणियों के लिए हानिकारक है क्योंकि इसमें समृद्धिकारी रासायनिक तत्व हो सकते हैं जो स्वास्थ्य को प्रभावित कर सकते हैं। ठीक है, प्रभाव ये होता है, मतलब लिविंग थिंग के साथ साथ नॉन लिविंग थिंग्स को भी यहाँ पर ये अफेक्ट करती है। जैसे आप देख ने सुना होगा जो आगरा का ताजमहल है उसका जो कलर है पत्थर का वो क्या होने लगा है, चेंज होने लग गया है, वो इसी की वजह से है। ठीक है, एसिडिक रेन से, है ना। रंग और गंध, एसिडिक बारिश में कई बार रंगहीन होती है और अच्छी सुगंध नहीं होती क्योंकि इसमें असमृद्ध रासायनिक यौगिकों की मात्रा रहती है, मतलब केमिकलों की मात्रा यहाँ पर रहती है, तो इस it means यहाँ पर ये सुगंधहीन आप नहीं कह सकते हैं इसको, रंगहीन हो सकती है लेकिन इसमें कहीं ना कहीं कुछ एक दुर्गंध टाइप से आपको देखने को मिलती है, that's called the acidic rain. ठीक है, और अगर हम कंपैरिजन फॉर्म में अगर हम बात करें तो इन दो मुख्य अंतर में अगर तो कारण क्या है, वायुमंडलीय मतलब एयर पॉल्यूशन की कमी है, तो वो वहां पर जो रेन होगी that's called the clean rain, और इंडस्ट्रियल विकास और वायुमंडलीय प्रदूषण के एरिया में या रीजन में अगर हम बात करें तो दैट्स द acidic rain. प्रभाव क्या होगा जीवों के लिए, मतलब मतलब जो थिंग्स लिविंग थिंग्स हैं उन पर इसका जो इफेक्ट होता है वो सही रहता है क्लीन बारिश का, जबकि cleanrain का, जबकि एसिडिक रेन जो है वो हानिकारक होती है ह्यूमन बींग्स के लिए, और फिर आप ये कह सकते हैं लिविंग एंड नॉन लिविंग दोनों तरीके से आप इसकी बात कर सकते हैं, वो हार्मफुल ही होती है। अगर रंग और गंध की बात करें तो रंगहीन और सुगंधहीन होती है, कई बार ये रंगीन और अच्छी सुगंध वाली यानी कि इसमें दुर्गंध होती है और रंग भी कुछ तरीके का मतलब आप इसमें कह सकते हैं, that's called the acidic rain. तो ये कुछ पॉइंट्स जो हमने पीछे डिस्कशन किए थे उन्हीं को यहाँ पर कंपैरिजन की फॉर्म में मैंने कॉम्प्रोमाइज कर दिया था, एक जगह पर लिख दिया था, है ना। अगर बात करें साफ बारिश यानी कि क्लीन एयर प्राकृतिक संतुलन का हिस्सा है, मतलब Environment जो है वो वहाँ का स्वस्थ है, बैलेंस्ड है। वहीं पर एसिडिक रेन जो है वो अधिकतम रूप से मानव गतिविधियों के कारण होती है और पर्यावरण को हानि पहुंचा सकती है, वहाँ के Environment को हार्म पहुंचाती है। ठीक है, तो ये आपका cleanrain और acidrain के बारे में आपने देखा कंपैरिजन की फॉर्म में। ठीक है, क्लियर। चलिए तो ये आज का लेक्चर था। Thanks for watching. आपको लेक्चर कैसा लगा उसके लिए आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएंगे, ठीक है। साथ ही साथ अगर स्टार्टिंग में आपने शेयर नहीं किया था तो अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा तो आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, जिससे कि यहाँ से बच्चे अपने मार्क्स, मतलब जो क्वेश्चन मैंने बताया आपको कि प्रोबेबिलिटी है, यहाँ से तीन क्वेश्चन आपके मेन एग्जाम में पूछे जाएं तो वो स्ट्रॉन्ग कर लें, ठीक है। I hope आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, किस तरीके के क्वेश्चन की फॉर्म में आपसे ये टॉपिक्स पूछे जाएंगे, वो मुख्यतः मेरा बताने का मोटिव था। तो आपने एंजॉय किया होगा लेक्चर को। चलिए अब लास्ट लेक्चर हम एक कोशिश कर रहे हैं कि Environment and Ecology को पूरे को कवर किया जाए शॉर्ट फॉर्म में, मतलब एक तरीके से क्विक रिवीजन आपके लिए हम वो एक वीडियो बनाएंगे जिसमें पूरा complete syllabus of Environment and Ecology in the short form, आप कह सकते हैं कि शॉर्ट जो क्वेश्चंस होते हैं उसकी फॉर्म में हम वहां पर सारी चीज़ें कवर करेंगे। वो वीडियो भी आपको जल्द ही मिल जाएगा, ठीक है, जिसमें आप तुरंत अपने पूरे Environment and Ecology subject को कवर कर सकते हैं, फिनिश कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, जय भारत।